पांचवा दिन पांचवा दिन जो प्रयोग चल रहा है भारत का सास्थ्रिय नित्य कथक जिसका अध्यात्मिक सुरूप प्रगट करने जा रहा हूं इसे मैं नाम दे रहा हूं इमान सुनाट्यम ये जो प्रक्रिया है इसमें मैं कुछ फिल्म से गाने ले रहा हूँ ये वो गाने है जिसने मेरा सबंद कथक के साथ जोड़ा और कथक का जो रूप है उसको जानने में मुझे बहुत साइब उत रही ये प्रक्रिया ये आपके समक्स कुछ रचनाएं मैं आप प्रगट करने जा रहा हूँ प्रतम तीन रचना इस तरह से है पहली रचना है जनक जनक पायल बाजे जनक जनक पायल बाजे पायलिया की रुनक जुनक पर चम चम मनवा नाचे जनक जनक पायल बाजे नील गगन भी सुनकर जुमे मदुर मदुर मुसकाई मदुर मदुर मुसकाई सोई दर्ती जाबुटी है सोई दर्ती जाबुटी है गुजुटा संसार राग रंग भी काचे जनक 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 पायल बाजे जनक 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 पायल बाजे जनक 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 पायल बाजे अब ये जो नृत्य का सुरूप है उसका अद्यात्मिक सुरूप अगर हम देखें प्रार्थना की तरफ तो क्या अर्थ है यह प्रार्थना को उपियोग जब हम प्रारम करते है नृत्य तो पूरी समस्टी जो हमारे आसपास है धर्दी आकास उसके साथ इस रजना से प्रेम में सबन जोड़ा जाता है जो हमारा रिदे चक्र है उसको इस प्रक्रिया में विस्तार दिया जाता है ये इसका अध्यात्मिक रूप दूसरी जो रचना है जिसे सास्तर में कहते हैं तराना एक अर्थ में देखे तो तराना में कोई जिसे हम कहें कि अर्थ पूर्ण सब्द नहीं होते लेकिन इसका अर्थ है भीतर सब्दू का जो कोला हल है उसे बिखेर देना और आंतर मौन को धारण करना प्रगट करना ये प परमात्मा के साथ या परमसक्ति के साथ भीतर का सामाँज चलता है। ये तराना, यही राग, पवितर राग, अडाना में निबद्ध है। ये जो प्रार्थना है ये रजना है, इसका आध्यात्मिक सुरुप ये होता है, जिसमें हम आहवान करते हैं। गांधर्व लोग की जो जीव है, सक्ती है, उसको आवान करते हैं कि आप आओ, हमें मार्क दर्शित करो. गांधर्व लोग की सक्ती का सबंद है जो हमारे जीवन में उटशव मनाने का उटषव है, उसे जगाता है. जो प्रुत्वी लोग का गांधर्व लोग के साथ संपर्क है या सबंध है वो इस तरह से है तो इस प्रक्रिया में आहवान होता है कि आप हमारे आमपदारों और हमारी जो ये उत्सव की प्रक्रिया है उसे और प्रजवलित करो और खास करके यह जो सारी रचनाओं के पीछे बहुत से आत्मिक सक्ति होती है, जो प्रगट होने को भी चाती है, मदद रुब भी होती है, जब इस तरह का हम यह प्रक्रिया कर सकते हैं, एरेंज कर सकते हैं, इसमें भी इसका बहुत हाथ होता है, धेरे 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 पता चलन लगता है इसमें, तो ये प्रक्रिया दूसरी रचना में आहवान आपके सामने प्रगट कर रहा हूँ, तिसरी रचना है, गाना ही है जातो से नहीं बोलू कनईया, राह चलत पकड़ी मोरी बैयाँ जातो से नहीं जातो से नहीं बोलू कनईया पवितर राग, हंसद्वनी, जो संध्या समय का राग है, चाय परातकाल की संध्या हो, सायमकाल की संध्या हो, इसमें इस राग का उप्योग किया जाता है इसमें धीबद हिंदी भासा में देखे तो मेरी द्रस्टी से हंसद्वनी राग की सर्वस्रेष्ठ रचना जिसमे कृष्ण और राधा का पवित्र प्रेम अभिवेक्त किया गया है लित्य सबर अभिवेक्ती में